हेलो बच्चों, स्वागत है आपका माइंडेड पे। और बच्चों आज हम लेने वाले हैं class 11 chemistry का Chapter 2, या इसे हम बोलते हैं यूनिट 2। तो बच्चों ये जो है आपका structure of atom, जो कि चैप्टर का नाम है। और बच्चों यदि आप मेरी मानो तो ये चैप्टर को बिल्कुल आपको ध्यान से करने की आवश्यकता है, क्योंकि ये आप मानिए कि आप जो है chemistry के यदि आप इंटर करना चाह रहे हो या chemistry को पूरा समझना चाह रहे हो तो इस चैप्टर को बच्चों पूरा करना आपके लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है। चाहे आप एग्जाम के बेसिस पे से करिए, चाहे आप किसी नंबर के बेसिस पे करिए, लेकिन आपको ये चैप्टर को करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इस चैप्टर से आपके chemistry का जो गेट है वो बच्चों खुलता है ना। तो इसमें बच्चों ओवरऑल क्या जानना है हमको इस चैप्टर में, पूरा मैं आपको बताता हूँ पहले तो, उसके बाद हम चैप्टर का इंट्रोडक्शन लेंगे। और इसके जो है जैसा कि आपको मैंने Chapter 1 में बताया, जिस तरह से हमने पार्ट बाई पार्ट उसको डिवाइड करके अपलोड किया था, उसी तरह से बच्चों इसके भी लेक्चर आपको डिवाइड करके ही मिलेंगे। तो इसमें हम पहले तो आपको इंट्रोडक्शन देंगे और आपको समझाएंगे कि हमको कैसे कैसे क्या पढ़ना है ना। तो सबसे पहले तो बच्चों आप देख लीजिए हमको ऑब्जेक्टिव्स क्या क्या दिए गए हैं जो कि हमको पढ़ने हैं। तो इसमें सबसे पहले बच्चों हम जानेंगे क्या कि जो डिस्कवरी हुई इलेक्ट्रॉन की, प्रोटॉन की, न्यूट्रॉन की, उनके क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक थे या कैसे उनकी डिस्कवरी हुई, वो सब हम जानेंगे। उसके अलावा हम जानेंगे कि थॉम्सन या रदरफोर्ड एंड बोहर की जो एटॉमिक मॉडल थे वो कैसे थे, क्या थे उनका, है ना, सब कुछ जानेंगे हम। और अंडरस्टैंड करेंगे बच्चों जो इंपॉर्टेंट है feature of the quantum mechanism and model of atom. तो बच्चों जो क्वांटम नाम है आपने पहली बार सुना होगा शायद, तो इसके बारे में आप जानोगे ये होता क्या है, क्वांटम मैकेनिज्म क्या है, ये सारी चीज़ें हम समझेंगे। और उसके अलावा हम देखेंगे nature of electromagnetic radiations and Planck quantum theory. तो बच्चों जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन होता है उसको बारे में जानेंगे, और उसके अलावा हम प्लैंक्स की जो क्वांटम थ्योरी दी गई थी उसके बारे में जानेंगे। और यहीं पे हम जानेंगे फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट क्या होता है उसके बारे में हम जानेंगे, उसका एटॉमिक स्पेक्ट्रा वगैरह क्या है, और जो डी ब्रोगली का जो रिलेशन था वो जानेंगे, हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल जानेंगे। ये सारी चीज़ें बच्चों बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपका chemistry के लिए, है ना। और हम डिफाइन करेंगे एटॉमिक ऑर्बिटल। तो बच्चों आप पहली बार जो है ऑर्बिटल से आपका सामना होगा कि ऑर्बिटल क्या चीज़ होती है उसके बारे में आपको जानना होगा, क्वांटम नंबर क्या होते हैं उनके बारे में जानना होगा, अफबाउ का प्रिंसिपल क्या है, पॉली एक्सक्लूजन प्रिंसिपल क्या है, हुंड्स रूल क्या है, अनसर्टेनिटी जो है आपका, माफ़ कीजिएगा मैक्सिमम, हाँ मल्टीप्लिसिटी क्या चीज़ है, ये सब जानोगे। और आखिरी में हम देखेंगे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो atom का होता है वो किस तरीके से होता है। तो बच्चों ये सब बातें थी जो कि हमको इस चैप्टर में पढ़नी है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि ये जो चैप्टर है बच्चों आपका जो क्वांटम थ्योरी है, आप जैसे क्वांटम मैकेनिज्म बोलते हो, उसका ये एंट्रेंस है। मतलब क्या है बच्चों कि यदि आपको क्वांटम थ्योरी वगैरह अच्छे से बिल्कुल समझनी है तो ये चैप्टर को बिल्कुल आपको समझना होगा। तो चलिए बिल्कुल समय बर्बाद ना करते हुए सबसे पहले तो हम जान लेते हैं कि इस चैप्टर में क्या दिया गया है। तो है ना, छोटा सा इसको इंट्रोडक्शन जो भी आपको बुक में दिया है वो पढ़ता हूँ मैं। तो बच्चों यहाँ पे क्या लिखा है कि existence of atom has been proposed since है ना। क्या लिखा है बच्चों की जो एग्जिस्टेंस है जो एटम का वो हमारा प्रपोज हो गया था since the time of early Indian and Greek philosopher 400 BC। तो बच्चों जो एटम वगैरह है आप जिसे आज पढ़ रहे हो उसे तकरीबन जो है 400 बीसी पूर्व में ही ग्रीक फिलोसोफर ने, इंडियन के जो भी हमारे फिलोसोफर थे उन्होंने उसे खोज निकाला था, है ना। और उन्होंने क्या कहा था बच्चों की whose were of the view that atom are the fundamental building blocks of matter. तो उन्होंने बच्चों उस समय बताया कि जो आपका एटम है वो फंडामेंटल बिल्डिंग ब्लॉक होता है। अब फंडामेंटल बिल्डिंग ब्लॉक क्या है बच्चों कि जैसे आप बोलते हो ना कोई घर बनता है तो घर में किसकी ज़रूरत होती है, ईंटों की ज़रूरत होती है। तो उसी तरह से बच्चों कुछ भी चीज़ें आपकी देखते हो जो भी मैटर की है, मतलब जो आपका आप देख लो ये लैपटॉप है जिस पे आप ये वीडियो देख रहे हो, मोबाइल फ़ोन या कुछ भी, तो उसमें क्या है बच्चों की वो एक फंडामेंटल बिल्डिंग ब्लॉक से बना है, जिस ईंट से बना है आप बोल सकते हो। तो वो जो बच्चों हैं वो एटम है, और एटम एक बिल्कुल एक छोटी चीज़ है जो कि आप उसको फर्दर उसको डिवाइड नहीं कर सकते, है ना। तो अब क्या क्या लिखा वो जरा देख लीजिए। तो अकॉर्डिंग टू डैम, है ना, इन जो फिलोसोफर के अनुसार the continued sub division of matter would ultimately yield atoms which would not be further divisible. तो बच्चों उन्होंने के अनुसार यदि हम बोलें तो जो आपका एक ऐसी छोटी आप इकाई पे पहुंच जाओ, है ना, जैसे आपको देखते हो ना सुई की बिल्कुल टिप जो होती है उतने छोटे आप पहुंच जाओ और आप उसको बिल्कुल डिवाइड ही ना कर सको, मतलब उसको और छोटा कर ही ना सको, तो जो इकाई होती है जहाँ पे हम पहुंच जाते हैं बच्चों, जो अल्टीमेटली यील्ड जो होता है बच्चों, तो वो आपका एटम होता है ना, जिसे हम फर्दर डिविजिबल ना कर सकें। और जो वर्ड आया बच्चों आपका क्या, atom has been derived from the Greek word atomio. तो एटोमियो से आया है बच्चों, ये ग्रीक वर्ड है आपका, इसको बिल्कुल याद करके रखिए क्योंकि आपका पूछ लिया जाता है कि एमसीक्यूज वगैरह में कि जो एटम का जो ग्रीक वर्ड है उसका क्या नाम है, तो एटोमियो करके है। और विच मीन्स अनकटेबल या फिर नॉन डिविजिबल। तो इसका मतलब क्या बच्चों कि जिसको ना तो आप काट सको ना डिवाइड कर सको या भाग कर सको, है ना। और these earlier ideas were mere speculation. तो बच्चों ये जो आपकी धारणा दी गई थी, आइडियाज दिए गए थे, तो ये सिर्फ क्या थी, एक कल्पना थी। And there were there was no way to test them experimentally. तो बच्चों उसको एक्सपेरिमेंटली प्रूव करना कि एक एटम इतना छोटा होता है, उसको फर्दर डिवाइड नहीं कर सकते वगैरह वगैरह, तो उस समय ये सिर्फ एक कपोल कल्पना थी, आप ऐसा भी बोल सकते हो। तो स्पेकुलेशन मतलब क्या होता है बच्चों, कल्पना होता है ना, कल्पना जो हम करते हैं, और मेयर मतलब होता है केवल, है ना। तो क्या थी जो आपकी जो एटम आपका यहाँ से छोटा बिल्डिंग ब्लॉक है, तो ये सिर्फ कल्पना थी, लेकिन इसको एक्सपेरिमेंटली प्रूव जो था वो नहीं किया गया था उस समय, है ना। और आज तो आप जानते हो हमने इसको प्रूव भी कर दिया है, और आप किस तरह से एटम के और अंदर घुस गए हो और वो भी आपको पता है, है ना। तो these ideas remained dormant for a very long time and were revived again by the scientist in the nineteen century.
तो बच्चों जो आइडिया था वो बिल्कुल एकदम बोल सकते हो आपकी सोया हुआ था या इसको जो है किसी ने भी नहीं खोजा था। और जो आपका अगेन इसको साइंटिस्टों ने पुनर्जीवित किया तो वो क्या हुआ आपका नाइनटीन सेंचुरी में हुआ है ना। तो नाइनटीन सेंचुरी में साइंटिस्ट ने इस आइडिया को, इस थ्योरी को फिर से जन्म दिया कि एटम आपको किस तरह से फंडा ब्लॉक है आपका या छोटा है, इस तरह की जो चीज़ें थी उसको नाइनटीन सेंचुरी में लाए। अब देखिए बच्चों आगे क्या लिखा है कि the atomic theory of matter was first proposed on a firm scientific basis by John Dalton. तो बच्चों जैसा मैंने आपको लेक्चर अपलोड कर चुका हूँ Chapter 1 का, उसमें मैंने आपको जॉन डाल्टन की जो थ्योरी थी वो मैंने बताई आपको, और यदि आपको वो देखना है तो आप जाइए डिस्क्रिप्शन में, उसकी लिंक दी गई है और वहाँ पे जाके आप देख सकते हो कि डाल्टन की थ्योरी क्या थी, है ना। तो डाल्टन ने क्या दी अपनी बच्चों की एटॉमिक थ्योरी दी और उसने उन्होंने बताया कि मैटर को बिल्कुल उन्होंने डिटेल में बताया कि मैटर कैसे बना है, उसके अंदर क्या होता है क्या नहीं होता है, ये सब उन्होंने बताया। और वो कब बताया बच्चों, जब वो ब्रिटिश स्कूल में टीचर थे 1808 में, है ना। और हिज थ्योरी जो बच्चों उनकी जो थ्योरी थी कॉल्ड द डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी, और उस थ्योरी को हमने क्या नाम दिया बच्चों, डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी करके। और regarded the atom as the ultimate particle of matter, unit 1 में आपने जो देखा है ना। और जो Dalton's atomic theory was able to explain the law of conservation of mass, law of constant composition and law of multiple proportion. तो बच्चों जैसा मैंने आपको बताया था उस लेक्चर में कि जो आपका डाल्टन का एटॉमिक थ्योरी थी वो सिर्फ और सिर्फ आपका कंजर्वेशन ऑफ मास पे, लॉ ऑफ कांस्टेंट कंपोजिशन पे। तो बच्चों यहाँ पे हम देख रहे थे, है ना, तो डाल्टन थ्योरी जो थी आपकी सिर्फ कहाँ तक एप्लीकेबल थी, कंजर्वेशन ऑफ मास क्या है, लॉ ऑफ कांस्टेंट कंपोजिशन को उसने बताया सही से, लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन को बताया। और ये सभी बातें बच्चों मैंने यूनिट 1 में आपको बता दी है और मैं आपको इनको इसलिए नहीं बता रहा हूँ दोबारा क्योंकि वीडियो की लेंथ लंबी हो जाएगी, और जिसके कारण आप बच्चों यदि आपको देखना है तो यूनिट 1 का जो मैंने लेक्चर अपलोड किया वहाँ पे आप देख सकते हो, है ना। और वेरी सक्सेसफुली उनको बता पाए डाल्टन। और हाउएवर, है ना, हाउएवर का मतलब क्या होता है बच्चों कि आप फिर भी या जो भी हम बोलते हैं ना वो इसका हिंदी मीन है। तो जो आपका क्या था कि however it failed to explain the result of many experiment. For example it was known that substance like glass और ebonite when rubbed with silk और फर गेट इलेक्ट्रिकली चार्ज। तो बच्चों जो आपकी डाल्टन की थ्योरी थी वो इसको फेल्ड हो गई बताने में कि जो एक्सप्लेन करा रिजल्ट था उसका क्या मैंने एक्सपेरिमेंट का, जैसे मैं आपसे कहूँ कि क्या कि जो सब्सटेंस जैसे कि आपके ग्लास है या फिर एबोनाइट है ना, तो ग्लास और एबोनाइट एक तरह के जो आप जानते भी सब्सटेंस होते हैं, तो उनको जब बच्चों रब किया जाता है, रब मतलब कि रगड़ा जाता है उनको किससे, सिल्क के या फिर एक फर जो होता है ना एक मतलब कि रेशेदार सा थोड़ा थोड़ा, तो उससे कपड़े से जब इसको रब किया जाता है तो आप देखते हो वो इलेक्ट्रिकली चार्ज हो जाता है। तो ये बच्चों डाल्टन की थ्योरी नहीं बता रही थी हमको कि ऐसा क्यों होता है ना।
और आगे बच्चों यहाँ पे क्या लिखा है कि in this unit we start with the experimental observations made by scientists toward the end of 19th and beginning of 20th century. तो बच्चों इस यूनिट में हम देखेंगे या जानेंगे जो भी एक्सपेरिमेंटल ऑब्जर्वेशन रखी जो साइंटिस्ट थे, और जो कि आपके कब जो एंड था नाइनटीन सेंचुरी का और बिगिनिंग थी वो आपकी ट्वेंटी सेंचुरी की। और these stabilized that atom are made of of a sub atomic particle. और बच्चों इसी के आधार पे बताया गया हमको कि जो एटम होता है आपका वो सब पार्टिकल से बना हुआ आता है, और जो कि आपने बच्चों क्लास नाइन्थ में पढ़े होंगे इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन्स, है ना। और एक concept very different from that Dalton. तो डाल्टन ने जो बताया बच्चों को इंडिविजुअल वगैरह, और उससे भी हमने क्या किया कि एटम के और अंदर चले गए और हमने उसके अंदर भी क्या निकाल दिए, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन निकाल दिए। और आगे भी आप देखोगे बच्चों की क्वार्ट्ज वगैरह होता बहुत ही, और उसके डीप में जाओगे हिग्स बोसोन करके तो कई तरह की इस तरह से आपकी एक्सपेरिमेंट जो भी डाटा था वो चलता जाएगा। अब बच्चों मैं आपको ले चलता हूँ, जो आपको पढ़ना है वो क्या है, discovery of sub atomic particle. तो बच्चों ये जो discovery of sub atomic particle है उसे हम नेक्स्ट लेक्चर में लेंगे। तो इस लेक्चर में हमने सिर्फ इंट्रोडक्शन दिया है, हमको क्या से पढ़ना है क्या है, है ना, क्योंकि आपको जो है हमको एक एक बातें बतानी, इसलिए आप जो है discovery of sub atomic particle है उसको पूरा करेंगे हम नेक्स्ट लेक्चर में। तो इस लेक्चर में इतना ही था बच्चों, तो ऑल द वेरी बेस्ट।